आपके चैनल टेक सपोर्ट इन हिंदी पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जीपीएस डिवाइस के बारे में तो फ्रेंड्स आपको तो पता ही होगा कि जो आधार एंडॉल्मेंट क्लाइन 3.3 जो लाँच हुआ है उसमें जीपीएस डिवाइस लगाना अनिवार हो गया है तो फ्रेंड्स उस जीपीएस डिवाइस को कहां से लें कैसे लें तो इस पूरे वीडियो में मैं इसी टॉपिक पर डिस्केशन करने वाला हूँ जैसा कि अम हेर बार बोलता हूँ कि यदि आपने हमारे चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां पे देख्ये एक लालग हो का सब्सक्राइब कर बटन है। junk distint युझरी होता है यहां पर जख सकते हैं captive यहां यहां पर यह पर च्पैस राई से में आपको दिखा एता हू यहां पर आप देख सकते हैं जिसका यहां पर प्राइस है 4,327 रुपए है इसमें आपको free delivery मिल जाती है तो यहां से आप उस device को purchase कर सकते हैं और friends मैं recommend करूंगा कि यह device purchase करने से पहले आप अपने district manager coordinator और जो जो भी officials हैं उनसे आप contact करें कि यह क्या यह device उसके लिए compatible है यार best है तो friends आप यहां पर देख सकते हैं global set VU353S4 तो यह device आप यहां पर देख सकते हैं friends जिसकी कीमत है 4,327 रुपए है तो friends इसको यहां से purchase करने से पहले आप सबसे पहले आप अपने जो area के district manager है उनसे contact कर सकते हैं और उनसे पूछ सकते हैं कि क्या यह device जो हमारा नया version है 3 3.3 ठीक है तो क्या उसमें यह proper work करेगा अगर यह work करता है तभी आप यहां से कर दें otherwise यहां से न कर दें अगर आपको CSC अगर प्रोवाइड करता है यह device तो बिल्कुल वहां से purchase कर सकते हैं friends तो इसके बारे में थोड़ा मैं आपको बता दूँ कि यहां पर देखिए अधार जहां भी आधार यह बन रहा है यह device बहुत ही जरूरी हो गया है उनको लगाना जरूरी हो गया है तो friends अगर आप मानल जी कि अपने district manager से बात करने के बाद यदि आप इसको Amazon से खरेदना चाहते हैं तो बिल्कुल यहां से आप खरी सकते हैं और इसका लिंक मैं अप Amazon पर अवेलबल हैं और आप इसको market में भी पता कर सकते हैं तो friends आप comparison कर लीजिएगा market में जा करके इसको देख लीजिएगा कि यह कैसा है अगर आपको Amazon से खरीदने में आपको कुछ profit होता है तो बिल्कुल आप Amazon से खरीद लें और friends मैं आपको recommend करूंगा कि आप अगर मान इसको आप purchase करते हैं तो इसको आप online payment पैसा न करें और इसको cash on delivery करें ठीक है जब आपके पास वो device आ जाता है proper उसको check कर लें तभी वहाँ पर pay करें उसको otherwise इस तरह से ना करें ठीक है क्योंकि कुछ लोगों का कुछ लोगों की सिकायते आ रहे हैं कि उन्होंने सामान खरी जब भी वह आपके पास आजाये सामान तभी उसके cash payment करें तो तो फ्रेंट्स यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो पसंद आया तो फ्रेंट्स लाइक करें कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय ह में वन देबातरम झाल जातर हैं तो तो हमजाओ लाइब करें करें तो फ्रेंट्स यह वीडियो आपको करें तो फिरते हैं नेक्सराइब करेंसे पास बद्सक्त प्रेंपने से